बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिनके पुलाव की बोटियां फीकी हो जाती हैं या जिनकी बिरयानी के चावल फीके रह जाते हैं, आज दोनों के लिए स्पेशल Recipe है। बहुत ही शानदार तरीके से हम ये Recipe बनाएंगे। यहाँ पे जो आपको चिकन मिलेगा वो बहुत ही क्रिस्पी होगा और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होगा। स्पेशल टाइप की फ्राइड आपको बोटी मिलेगी, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ जो चावल होंगे उनमें आपको भरपूर जो है चिकन का जायका मिलेगा और वो पूरे जूसी होंगे, फीके नहीं होंगे वो, ठीक है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे आसान तरीका मैं आपको Recipe का बताऊंगा और जल्द भी बन जाएगी। यहाँ पे चिकन आपने लेना है तीन पाव, ज़रा बड़े साइज़ की आपने बोटी लेनी है। इसको प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे और यहाँ पे इसमें कुछ मसाले जाएंगे। दो छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची खुशबू के लिए और एक बादियान का फूल जाएगा इसके अंदर। यह है हमारे पास, चलें जी, दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा, बस काफ़ी होता है इतना ये। और साथ इसमें लौंग ऐड कर देंगे, चार से पाँच अदद जाएंगे लौंग। और ये हमारे पास खुश धनिया साबुत वन टेबल स्पून, क्योंकि यहाँ पे यखनी बनी है। और चुटकी आपने इसमें अजवाइन ज़रूर ऐड करनी है, ठीक है। अजवाइन के बगैर यखनी नहीं बनती, ये आप याद रखिएगा। इसका फ्लेवर बहुत ज़रूरी होता है इसके अंदर। चलें जी, अब हमने क्या करना है, इसके अंदर हम ऐड कर देंगे नमक वन टेबल स्पून, ठीक है। चार सौ ग्राम राइस है तो वन टेबल स्पून नमक इसके अंदर काफ़ी होगा। और इसमें हम पानी ऐड कर देंगे तकरीबन ढाई गिलास। याद रखिएगा इसमें मैंने लाल मिर्च नहीं ऐड की, हल्दी तो इसमें जानी नहीं ना, पुलाव में हल्दी नहीं डालते, ठीक है। लाल मिर्च मैं उधर डालूंगा दूसरी तरफ, क्योंकि उसको पकाई की ज़रूरत होती है। इसको रख देते हैं साइड पे। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे हाफ कप हम लेंगे कुकिंग ऑयल या घी, और जब ये गर्म हो जाएगा तब जाके इसके अंदर तीन छोटे साइज़ के या दो बड़े साइज़ के प्याज, जिनकी कलियां आपने बड़ी काटनी है, ऐड करेंगे, ठीक है। याद रखिएगा पुलाव के अंदर बहुत ज़्यादा मैटर करता है प्याज का टेस्ट, ठीक है। तो प्याज को आपने गोल्डन ब्राउन करना ही करना है, वरना पुलाव का टेस्ट बन ही नहीं सकता। तो इसको हम फ्राई करते हैं और इसी दौरान हम इसमें कुछ पुलाव के गरम मसाले ऐड करेंगे, ठीक है, जो हमने उधर ऐड नहीं किए थे यानी में, क्योंकि वो हमें पुलाव जब बन जाए तो उसके अंदर चाहिए। ज़ीरा हाफ टी स्पून साबुत जाएगा इसके अंदर और हाफ टी स्पून ही काली मिर्च। अब ये दो मसाले अगर पुलाव के अंदर नहीं है तो पुलाव का मज़ा ही नहीं है, ठीक है। ये मैंने इसलिए इधर ऐड किए क्योंकि उधर तो यह नहीं हमने छान लेनी है, तो ये फिर मिलने नहीं थे। गोल्डन हो जाए, वन टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट, जिसको आपने लो फ्लेम के ऊपर कम से कम तीन मिनट तक पकाना है। और यहाँ पे ये जो यखनी है हमारी तैयार हो चुकी है और इसको आपने चिकन को इसमें से निकाल लेना और खड़े मसाले भी निकाल लेने, इसकी खड़े मसालों की अब हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब ये जो गोश्त है ना, यहाँ पे अभी आपको फीका सा फील हो रहा होगा, लेकिन इसका बहुत ही शानदार हम ट्रीटमेंट करेंगे कि ये एक समझ लें कि इसकी वजह से लोग आपके चावल खाने शुरू कर देंगे, ठीक है। और ये जो शानदार यखनी है, अब जब इसके अंदर चावल जाएंगे, इसको पिएंगे तो वो बहुत ज़्यादा जूसी हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा वो लजीज हो जाएंगे, ठीक हो गया। बोटियों को निकालते हैं, इसका भी हम कुछ करते हैं शानदार सा। अब यहाँ पे खड़े मसाले वही बात निकाल देंगे, यखनी को ले लेंगे। अच्छा, अब यखनी का ये सीन है कि इसकी आपने मेजरमेंट कर लेनी है, ठीक है। याद रखिएगा हमारे पास तकरीबन एक गिलास चावल थे जो खुश्क चावल थे और हमें ये दो गिलास यखनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे अदरक लहसुन को अच्छे से हमने इसके अंदर भून लिया है प्याज के अंदर। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। इसके अंदर हम ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। कोशिश किया करें पुलाव के अंदर पाउडर लाल मिर्च ना ऐड करें, उससे कलर बहुत ख़राब हो जाता है और ये वैसे भी ज़रा ना अच्छी लगती है इसके अंदर, ठीक है। वन टेबल स्पून ऐड करेंगे और नमक हम उधर ऐड कर चुके थे, ठीक है, ताकि जो हमारा चिकन है वो भी ज़रा नमकीन हो सके। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर वो यखनी ऐड कर देनी है। मैं फिर बता दूं, चावल मैंने एक गिलास लिए थे, ठीक है, और चावलों से डबल आपने इसके अंदर यखनी ऐड करनी है। एक गिलास चावल है तो दो गिलास यखनी, या थोड़ी सी कम कर लें, लेकिन डबल ही चलती है। अब यहाँ पे एक छोटी सी गलती जो लोग करते हैं वो ये कि अभी ये यखनी या पानी जो भी है ये ठंडा होता है और इसके अंदर वो चावल ऐड कर देते हैं, ठीक है। ऐसा आपने हरगिज़ नहीं करना, वरना चावल नरम बनते हैं, हलवा बन जाते हैं, जुड़ जाते हैं। और यहीं पे आपने चावल ऐड करने से पहले नमक चेक कर लेना है, नमक कम हो तो आपने और ऐड कर देना है। तो यहाँ पे नमक पूरा था, मैंने चेक किया और अच्छे से बॉयल आ चुका था यखनी में। तब मैंने जो आधा घंटा पहले चावल भिगो के रखे थे पुराने कायनात के, वो इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। हल्के हाथों से चम्मच हिलाएंगे, चावल टूटे नहीं। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम टू हाई कर देंगे, बहुत हाई भी नहीं करते लेकिन थोड़ा सा मीडियम टू हाई होता है। यहाँ पे ढक्कन रख देंगे ताकि जो चावल हैं वो अच्छे से यखनी पी जाए। यहाँ पे जो गलती है नॉर्मली लोग करते हैं वो मैं बताता हूँ, वो ये कि दम वो तब लगा देते हैं जब चावलों ने यखनी पी ही नहीं होती, जैसे ये सिचुएशन है, ठीक है। तो ये गलती हम नहीं करेंगे, हम अच्छे से देखेंगे कि चावल जब यखनी को कम्प्लीटली पी जाएंगे, ड्राई नहीं करना आपने, बस इतना कि ये जो लिक्विड है ना पानी यखनी, ये नज़र नहीं आनी चाहिए। ये देखें जैसे अब आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है यखनी ऑलमोस्ट ड्राई हो चुकी है, ठीक है। तो ये लें जी, यहाँ पे अब टाइम आता है दम का। तो दम के ऊपर कुछ लवाजमात होते हैं जो बहुत अच्छे लगते हैं, अगर यहाँ पे ऐड करें ताकि वो सॉफ्ट नरम हो जाए। तो उसके लिए ऑफ कोर्स आदत से मजबूर पुलाव मेरे मुताबिक टमाटर ऐड करने के बगैर बन, बनता ही नहीं है, ठीक है। टमाटर का एक ना ख़ास खटास ही होती है, एक जूस सा होता है जो बहुत अच्छा लगता है। आपने इसके जो बीज है ना वो नहीं ऐड करने हैं टमाटर के, ठीक है। सिर्फ आपने जो अपर लेयर इसकी वही ऐड करनी होती है। हरी मिर्चें दो से तीन बड़ी खुशबू के लिए, टेस्ट का इतना नहीं मैटर होता, खुशबू के लिए यहाँ पे ऐड करते हैं साबुत। थोड़ा सा हम यहाँ पे ये अदरक है ये ऐड कर देंगे। धनिया मैं यहाँ पे ऐड नहीं करता, वो जल जाता होता है, तो इसलिए धनिया जो है मैं वो बाद में ऐड कर देता हूँ, तो अगर करना हो। दम पे रख देंगे इसको, होल को बंद कर देंगे, नीचे तवा रख देंगे। और इसी दौरान फ़ौरन से जाके आपने चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया जनाब तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें, क्योंकि आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह डेली सुबह सात बजे हमारी वीडियो आती है। तो जिस जिसने बेल आइकन प्रेस किया होता है उसको नोटिफिकेशन जाती है, ठीक है। तवा रख के उसको दम पे रखेंगे और यहाँ पे हमारे पास है कॉर्नफ्लोर, तीन तीन चम्मच काफ़ी होगा कॉर्नफ्लोर, क्योंकि हमने इसकी जो कोटिंग है ना वो बनानी है। अगर आपके पास ये नहीं है आप मैदा ले लें, मैदा नहीं है आप कुछ भी ना लें फिर, ठीक है। बेसन आपने यूज़ नहीं करना इस Recipe के अंदर, हरगिज़ यूज़ नहीं करना। कॉर्नफ्लोर तीन चम्मच है, ये थोड़ा सा इसमें हाफ टी स्पून नमक ऐड कर देंगे, इतनी लाल मिर्च ऐड कर देंगे, थोड़ी सी हल्दी बस, और कोई फ्लेवरिंग हमने इसकी नहीं करनी, ठीक है। पानी ऐड करके आपने गाढ़ा सा महलूल यानी कि बैटर बना लेना है। ये लें जी। और इसी दौरान कमेंट बॉक्स में ज़रूर जाके बताइए कि आपको Recipe जो है वो कैसी लग रही है और चीज़ों की आपको समझ आ रही है अच्छे से, कोई प्रॉब्लम हो कमेंट बॉक्स में पूछा करें। चलें जी, इस बैटर को जो हमने थोड़ा सा बनाया था ऐड कर देंगे, हमने ज़्यादा इसको नहीं बनाना। उसके बाद बोटियों को हमने इसके अंदर डिप कर देना है। अब यहाँ पे जिस चीज़ का हमने ख्याल रखना है वो ये है कि ये बोटियाँ डन हैं, मतलब पकी हुई हैं, खुशबूदार हैं। हमने सिर्फ इसको एक फ्राइड टच देना है जिससे ये अपर इसकी जो लेयर है वो क्रिस्पी हो जाए, ठीक है, फीकी फीकी ना लगे हमें और ऐसा ना हो कि मज़ा ना आए। तो इसको हम फ्राई कर लेंगे। ओवर कुक नहीं आपने करना, जस्ट हाई फ्लेम के ऊपर इसकी जो अपर लेयर है उसको हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे जिससे ये क्रिस्पी हो जाएंगे, ठीक है। तो ये लें जी, ये थोड़ा सा चिल्लाएंगी यहाँ पे बोटियाँ क्योंकि इनके अंदर काफ़ी पानी है, तो आपने घबराना नहीं है, ठीक हो गया। अब इस Recipe की जो ख़ास बात वो ये कि यहाँ पे जब ये बोटियाँ फ्राई हो जाएंगी ना तो एक बहुत ही शानदार और आला किस्म की चीज़ बनेगी। समझ आ गई आपको? मतलब कि लोग डिमांड करेंगे कि भाई ये बोटियाँ हमें दें, और ये आपने सेपरेटली सर्व करनी है, ठीक है। दूसरी तरफ 15 से 20 मिनट हमने लो से फ्लेम के ऊपर दम लगाया था पुलाव को, और यहाँ पे खुशबू मैं आपको बता नहीं सकता, मतलब जब जब ये प्योर यखनी के अंदर बनते हैं ना ये पुलाव, तो इसका एक चस ही अलग होता है, इसकी एक जूस ही अलग होता है, ठीक है। अब आपने इसको सर्व कैसे करना है, आपने इसको अलग से इसके ऊपर बोटियाँ रखनी है, फिर सर्व करना है। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जिनसे तो शानदार चिकन पुलाव तैयार है, फ्राइड चिकन पुलाव तैयार है, ईद स्पेशल Recipe तैयार है और इवन बिरयानी से भी बेहतर Recipe तैयार है। दुआ भी याद रखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को इजाज़त दीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।